हेलो दोस्तों, welcome to accounting Seekho। दोस्तों, आज की यह वीडियो भी हमारी Business Communication के interview चैप्टर से ही है और आज की इस वीडियो में हम समझेंगे qualities of a candidate for an interview. मतलब interview के लिए एक candidate के अंदर क्या-क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए, क्या-क्या विशेषताएं उसके अंदर होनी चाहिए। तो एक अच्छे candidate के अंदर जो जो क्वालिटीज़ होनी चाहिए, जो विशेषताएं होनी चाहिए interview के लिए, वो यहाँ पर नीचे दी गई हैं। आइए इनको हम एक एक करके समझते हैं। तो इसमें एक candidate की सबसे पहली क्वालिटी है, उसकी सबसे पहली विशेषता है डिस्पोजिशन, मीन्स नेचर या कैरेक्टर। तो दोस्तों, हर एक जगह की या कहें हर एक पर्सन की अपनी एक विशिष्ट भावना होती है, एक स्पिरिट होती है। जैसे कि घर, कॉलेज, पार्क या कोई टेम्पल, इनका एटमॉस्फेयर या माहौल अलग होता है। अब इसी तरह हर एक पर्सन अपने आसपास एक भावना रखता है, उसके अपीयरेंस, उसके क्लोथ्स, उसके फेशियल एक्सप्रेशन, बात करने के तौर तरीके, यह सभी एक मेंस पर्सनालिटी के कंपोनेंट्स हैं। तो इसीलिए जब कोई candidate interview के लिए जा रहा है तो उसे यह इंश्योर करना चाहिए कि वह खुद को इस तरह से interviewer के सामने प्रेजेंट करे कि वह और अच्छा एक लास्टिंग इंप्रेशन छोड़े, ताकि सामने जो interviewer है, जो इस candidate का interview ले रहा है, वो भी उससे इम्प्रेस हो। तो इस तरह की क्वालिटीज़ एक candidate के अंदर होनी चाहिए। तो इसमें दूसरा है कैरियर ऑब्जेक्टिव्स, यानी कैरियर के उद्देश्य। दोस्तों, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसे candidate अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं, वो इससे अनअवेयर होते हैं, अनजान होते हैं। तो जो interviewer होते हैं वो अक्सर candidate के कैरियर ऑब्जेक्टिव्स को इवेल्युएट करते हैं। इसमें वो candidate के करंट ऑक्यूपेशन मीन्स उनके वर्तमान व्यवसाय, उनके बैकग्राउंड और उनकी पिछली जॉब को छोड़ने का, पिछली जॉब को चेंज करने का रीज़न भी उनसे पूछते हैं, जानते हैं। तो इस तरह ऐसी बहुत सारी चीज़ें candidate से पूछकर उनका टेस्ट लेते हैं कि वह अपनी लाइफ में आगे करना क्या चाहते हैं। ये interviewer डायरेक्टली candidate से यह भी पूछ सकते हैं कि 10 साल बाद वह candidate अपने आप को कहाँ देखता है। तो इसलिए candidate को अपने कैरियर की संभावनाओं के बारे में भी क्लियर होना चाहिए, ताकि वह इस तरह के क्वेश्चंस का, इस तरह के सवालों के वो जवाब अच्छे से दे सकें। नेक्स्ट है सब्जेक्ट नॉलेज, मीन्स विषय ज्ञान। दोस्तों, जो interviewer होता है वह उस सब्जेक्ट के बारे में भी candidate की नॉलेज का लेवल जानने में इंटरेस्टेड होता है जिसे वह candidate पढ़ चुका है या अभी पढ़ रहा है। तो इसीलिए candidate को अपने चूज़ किए गए सब्जेक्ट्स की फंडामेंटल नॉलेज ज़रूर होनी चाहिए। उसे उन विषयों के बारे में माहिर होना चाहिए जो उन्होंने हासिल किया है या अभी वो कर रहे हैं। तो यह क्वालिटी भी एक candidate के अंदर होनी चाहिए। तो इसका नेक्स्ट है जनरल नॉलेज यानी सामान्य ज्ञान। आजकल किसी भी तरह की जॉब या एडमिशन के लिए व्यक्ति के पास जनरल नॉलेज होनी ही चाहिए, मतलब सामान्य ज्ञान भी एक अच्छे candidate में होना चाहिए। सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक घटनाओं से अप टू डेट रहना चाहिए। एक interviewer candidate की अवेयरनेस को भी जानने की कोशिश करता है। वह candidate से जिस तरह के क्वेश्चन करता है उसी तरह से उसके भी जवाब भी देने चाहिए। एक candidate किस तरह से interviewer के द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब देता है, इसके थ्रू भी वह interviewer उसका इवेल्युएशन करता है। तो इसीलिए सवालों का जवाब देने का तरीका ही जवाब देने से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आप किस तरह से उनके सवालों का जवाब देते हैं। नेक्स्ट है मेंटल अलर्टनेस यानी मानसिक सतर्कता। एक candidate की मानसिक सतर्कता या जागरूकता और प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन निकालने की एबिलिटी काफ़ी इम्पोर्टेंट होती है। तो interview के दौरान प्रिपेयर और अलर्ट रहना बहुत ज़रूरी है। किसी क्वेश्चन को समझने और फिर तुरंत उसका सही जवाब देने मानसिक रूप से एक फुर्तीले व्यक्ति की निशानी है। तो एक candidate अपनी कंसंट्रेशन की आर्ट को डेवलप करके इसकी क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकता है। तो इसलिए आपको अपनी ऑब्जर्वेशंस पावर को शार्प करने की कोशिश करते रहना चाहिए। नेक्स्ट है सेल्फ कॉन्फिडेंस मतलब आत्मसम्मान। दोस्तों, यह सेल्फ कॉन्फिडेंस एक अच्छे candidate की बेसिक रिक्वायरमेंट है। इसका मतलब है कि खुद के ऊपर भरोसा रखना। तो यह सेल्फ कॉन्फिडेंस सेल्फ एस्टीम और सेल्फ रिस्पेक्ट को जनरेट करता है। आपको अपनी स्किल्स और एबिलिटीज़ पर पूरा भरोसा होना चाहिए, क्योंकि यह सेल्फ कॉन्फिडेंस interview के दौरान आपके जवाबों और आपके बिहेवियर में यानी आपके व्यवहार में दिखाई देता है। तो इसलिए सेल्फ कॉन्फिडेंस होगा तभी आप अपने सवालों को कॉन्फिडेंटली दे पाएंगे। एक candidate की नेक्स्ट और लास्ट विशेषता है कंसिस्टेंसी ऑफ अप्रोच। दोस्तों, एक अच्छे candidate के पास जीवन के प्रति पॉजिटिव और एक अच्छी तरह से डेवलप्ड अप्रोच होता है। उसके इमोशंस और बाहरी किसी भी तरह के तनाव या इम्प्रेशंस उन्हें अफेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो हमेशा याद रखें कि जो interviewer है वह आपकी कंसिस्टेंसी को जानने के लिए सेम क्वेश्चंस को अलग-अलग तरीके से पूछ सकता है। तो इस तरह दोस्तों ये कुछ क्वालिटीज़ एक अच्छे candidate में होनी चाहिए ताकि वह interview में अच्छे से परफॉर्म कर सके। हर एक जॉब रोल के लिए एक स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन की ज़रूरत होती है, इसीलिए candidate को अपने कैरियर के अकॉर्डिंग क्वालिफिकेशन का प्रदर्शन करना इम्पोर्टेंट होता है। इसके अलावा भी और बहुत सी क्वालिटीज़ हैं जो एक candidate के अंदर होनी चाहिए, जैसे उसकी communication skills, analytical skills, problem solving skills, उसका पॉजिटिव एटीट्यूड, टाइम मैनेजमेंट, यह सब क्वालिटीज़ भी एक candidate में होनी चाहिए। दोस्तों, इस interview से रिलेटेड और भी बाकी की वीडियोस देखने के लिए आप चैनल में जाकर इसकी प्लेलिस्ट को एक बार ज़रूर चेक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.